महला पहली बार गर्भवती हो तो उसकी उम्र 18 वर्स से ज्यादा होनी चाहिए और ये पती-पत्नी दोनों के सहमती होनी चाहिए कि आप दोनों माता-पिता बनने के लिए तयार हैं कि नहीं एक बच्चे से दूसरे बच्चे के बीच का अंतर कम से कम तीन साल का होना चाहिए मा और बच्चा दोनों से हत्मन्द रहेंगे आप अपने बच्चे को अधिक समय दे पाएंगे उसके खान पान का अधिक ख्याल रख पाएंगे परिवार जब छोटा होगा तो हम उन्हें एक नई जिन्दगी दे सकते हैं और हम भी तो आराम की जिन्दगी जी सकते हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि मा और बच्चा जब दोनों स्वस्थ रहेंगे तो सोचो तुम्हारा पैसा भी तो बचेगा इसलिए तो लोग कहते हैं छोटा परिवार सुखी परिवार परिवार नियोजन के कई तरीके हैं उनमें से किसी को भी तुम अपना सकते हो जैसे की कॉंडोम, मालाडी, मालाएन या फिर कॉपर्टी परिवार नियोजन से जुड़ी पूरी जानकारी लीजे